Everyone, welcome to my channel Raised to Power by Suman Sindhwani, Chapter 2, Knowing Our Numbers, Exercise 2.1 and question number 7. The question is, in each of the following pairs of numbers, state which whole number is on the left of the other number on the number line. कि हमें कुछ पेयर्स दिए हुए हैं नंबर्स के, फोर पार्ट्स हैं, फोर पेयर्स हैं, जिसमें हमें ये बताना है कि अगर इन नंबर्स को हम number line पर देखें तो कौन सा नंबर दूसरे नंबर की लेफ्ट साइड पे होगा। इन दोनों नंबर्स में से, इन दोनों में से कौन सा नंबर दूसरे नंबर की लेफ्ट साइड पे होगा। Also write them with the appropriate sign, और इन दोनों नंबर्स को अप्रोप्रिएट साइन से भी लिखना है, यानी उनके बीच में ग्रेटर या स्मॉलर का साइन भी हमने डालना है। जैसे ए नंबर में हमारे पास नंबर ए पार्ट में 530, 503, तो अगर इसमें हम साइन पुट करें 530 और 503 में से, तो कौन सा नंबर ग्रेटर है? 530 नंबर जो है वो ग्रेटर है। और जब हम number line पे देखते हैं तो जो ग्रेटर नंबर होते हैं वो हमेशा राइट हैंड साइड पे होते हैं। जैसे अगर हम number line देखें, अगर कोई भी number line देखें, हम एक number line बना ली मान लो हमने, यहाँ जीरो है, इसके बाद देखो यहाँ जो नंबर है इंक्रीज हो रहे हैं, जैसे जैसे हम राइट हैंड साइड को जा रहे हैं नंबर इंक्रीज हो रहे हैं। जैसे हम दो नंबर टू और फाइव को देख लें, यहाँ पे टू और फाइव में से हमारे देखो राइट हैंड पे right hand side, left hand की तरफ लेफ्ट हैंड साइड, तो राइट हैंड साइड पे कौन सा नंबर आ रहा है फाइव, और लेफ्ट हैंड साइड पे कौन सा आ रहा है टू, तो फाइव और टू में से छोटा कौन है टू, तो जो स्मॉलर नंबर है वो number line पे हमेशा लेफ्ट हैंड साइड पे आएगा। ठीक है, स्मॉलर नंबर हमेशा लेफ्ट हैंड साइड पर, ये हमारे राइट हैंड की तरफ है, ये हमारे लेफ्ट हैंड की तरफ है, ध्यान रखना है आपको। ठीक है, तो 530 और 503 में से कौन सा नंबर स्मॉलर है? 530 ग्रेटर है, तो स्मॉलर कौन है? 503। इसका मतलब क्या हुआ, सो 503 is on the left of 530 on number line. Means अगर हम number line पे 503 और 530 को देखें तो 503 पहले आएगा, 530 बाद में आएगा। तो जो 503 है वो कहाँ रह जाएगा? लेफ्ट हैंड साइड में, और 530 कहाँ जाएगा? राइट हैंड साइड पे। तो इसी तरह से जो बाकी पार्ट्स हैं, बी पार्ट में 370 और 307 है, तो 370 ग्रेटर नंबर होगा, 307 स्मॉलर नंबर होगा, और ये जो स्मॉलर नंबर होगा ये कहाँ होगा? This will be on the left of 370 on number line. इसी तरह से हम सी पार्ट में बता सकते हैं कि कौन सा ग्रेटर है कौन सा स्मॉलर है। मीन्स इन चारों पार्ट्स में हमने साइन पुट करना है जैसे मैंने इस पार्ट में पुट किया है, और उसके बाद ये बताना है कि number line पे कौन सा नंबर लेफ्ट हैंड साइड पे होगा। ये number line मैंने सिर्फ आपको समझाने के लिए बनाई है, क्वेश्चंस के लिए आपको ये number line बनाने की जरूरत नहीं है। तो ये वन पार्ट मैंने आपके लिए कर दिया है और बाकी के थ्री पार्ट्स आप खुद कर लेंगे। If any problem you can ask me. Keep practicing. Thank you.